नमस्कार स्वागत है आपका अमारे इस चैनल में तो आजकी जो वीडियो है वो है जुनेद अकरम साहब के चैनल से और वीडियो का टाइटल है तो हीते हैं जैसे कि आपने विडियो का निया नियुताराद करेंसा किसे सब्स्क्राइब और कि ऑपकिस्तन चेय regifs जिसका लगयी मर्जी से भुरते हैं इतना तो इमान है व्हकी लिए ह्स me हमारा आज ही दिखा रही था बहुत से लोग की खाहिश है कि हमें पाकिसान में रहना है क्योंकि उनको शाहिए पसंद है ग्यारवी सदी में रहना पॉविंग आउट और मुझसे अकसर बच्छे सवाल पूछते हैं कि जी बहार कैसे जाएं यह आपका दूसरा सवाल होना चाहिए पहला सवाल आपका होना है मैंने दुनिया को दो हिस्सों में डिवाइट कर दिया है और यह जरा मैं आपको एक यह करके समझाता हो पहला हिस्टानी पासपोर्ट पे आज भी आपका वीजा लग जाता है, लोग वहाँ पहुंच जाते हैं, आप पढ़े लिखे ना भी हो, मजदूर हो, मजदूर की भी नौकरी लग जाती है, वाइट कॉलर भी वहाँ जाते हैं, ब्लू कॉलर भी वहाँ जाते हैं, नौकरी लग जाती है, लोग अपनी फैमली मूव कर लेते हैं, घर वर्ड ले ले लेते हैं वगयरा वगयरा अच्छा लोगों को इन अरब मुमालिक में जाके कोई कल्चर शौक नहीं होता है अगर आप मुलतान से गए तो गर्मी प्रिटी मुच सेम ही होती है दूसरे लागों से गए तो ज़रा गर्मी जादा लगती है हाववर आपको खाने भीने की कोई दिक्कत नहीं है हर जगा हलाल मिलता है अजान की आवाज आती है कल्चर कोई इतना डिफरेंट नहीं है लगता है कि आप पाकिस्तान में कोई आट हजार साल बाद आगे हैं तरक्की वर अरक्की दिखरी होगी आपको राइट तो यह शॉर्ट टर्म इसका गे है हाँ अगर घर में खुदाना खास्ता कोई अमर्जनसी हो गई डेड़ दो घंटे की फ्लाइट ली वापिस पाकिसाल आ गए कोई बिमारी हो गई कोई एकसिलेंट हो गया कोई मयत हो गई तो लोग आराम से वापिस आ जाते हैं और रिलेटिवली चीपर प्राइस में आपकी रीच में ठीक है यह हो गया शॉर्ट टर्म गेन बट लॉंग टर्म पेंट क्या है जिस तरह मौत का एक दिन मुतेयन है इसी तरह जिसी इसी से वापिस आने का भी एक दिन मुतेयन है एक ना एक दिन आपने वापिस आना ही है आपने एक दिन वापिस आना ही है मैं स जाता रॉंग वे समझ रहें तो जो इनसान 40-50 साल ऐसे मौशरे में गजारे और वापस है देखें वो जो पाकसान छोड़के गए थे 1970 में 75 में 80 में एक बहुत अच्छा पाकसान छोड़के गए थे वो जिस जगा गए वो और आगे है और जब वापस आई ये और पीछे तो वो डिपरेशन में चले जाते हैं डाइबेटीज हो जाती हैं जो लोग अच्छा वक्त गुजार के आए हैं लंबा वक्त गुजार के हैं GCC में खुद कमेंट में बताते हैं वरना लोग बोलेंगे मैं बढ़किया मार रहा हूं आते ही लोग बिमार हो जाते हैं यहां पे सारे बैठे होते हैं चाचे ताय लूटने को बड़ा जी नोट कमाके है गलत जगा इंवेस्मेंट कर दी सीधे साधर लोग होता है वहा आपिस आना ही आना है अब आते हैं दूसरी स्टेशी तरफ जो के है शॉर्ट टर्म पेन बड़ लॉंग टर्म गेन यानि के अगर आप किसी तरह पहुंच गए अमरीका यॉरप ऑस्ट्रेलिया तो इसका शॉर्ट टर्म यह है के जी वहां सेट होना मुश्किल है कल्चर श खाल गरी चले गए तो फिर अलगी मुशिबत है खाने बीने की दिक्कत है हर जगा हलाल नहीं मिलता अब यह के थोड़ा बहुत हर जगा को डोनर ओनर मिलता रोज डोनर नहीं खाता ना है समझ रहे मेरी बात फॉरण इसने पैसे नहीं बचते टैक्स लग रहा होता है यहा आओ नहीं आओ और अगर निकलूंगा अभी तो मैं 36 घंडे बाद पोचूंगा खुदानाखास तो कोई मयद अटेंड करनी हो तत्वीन हो जागी बहुत से लोग जो है आखरी दीदार नहीं कर पाते बहुत कर्प में रहते हैं पेन में रहते हैं साथ ही साथ मुश्किल ल अचा कमफर्टर भी कोई चीज होती है नहीं सेरियल के साथ यहीं डलेगा ऐसे कपड़े दो लेंगे नहीं नहीं चीज़ें डिस्कवरी जोरी हो तो वो शॉर्ट टर्म पेन जरूर होता है आपको सेटल होने में टाइम लगता है घर से बहुत दूर होता है ईत तैवार का क लेकिन कि लाइफ होती है गए लिकिन लाउंग टरंब गेन इसका क्या है आपको पासपोर्ड मिल जाता है अगर आपकी चॉयस है कि जी मैंने वहीं रहना है फिर आप जो है दूसरी चीज़ें आपकी बच्चों की स्कूलिंग मगारा हो इती है कावर हो जाती है मैं अमरीका की बात नी कर रहा है, मैं दूसरे मौले की बात करूहूंगा चाहाँ पे ये वाली पॉलिसी जाता है, आपको मेडिकल मिल जाता है, आपके बचे फ्री में पढ़ लेते हैं, ये वाले आपको बते हैं. और खास वर्पे मैं बच्चों को यही कहूंगा लैंड आफ उपर्चुनिटी बिलकुल अमरीका है अगर आप 19-20 साल की उमर में 21 साल की उमर में किसी तरह अगें हर कोई नहीं जा सकता है भाई बापके अकाउंड में बहुत पैसे दिखा हो तो ही आपको वीजे मिलते हैं व सीट उसकी है आपको कुछ नहीं है तो सिस्टम यहां पे ऐसा डिजाइंड है कि आप दीवार से ही लगे रहोगे और एक पर्टिकुलर क्लास है वही यहां पे फलती फूलती रही हावेवर आप अमरीका जैसे माशरे में जाते हो या यॉरप में किसी जगा रहते हो उस्ट कि दस साल देने होते हैं उसके बाद सकून ही सकून है फिर आपके बाद एक अच्छा डॉक्यूमेंट है आपकी इजद है कल को खुदाना खास्ता आपको यहां किसी ने कुछ कर दिया तो वही पूरी स्टेट डिपार्टमेंट उठके आजाएगा आपको बचाने के लिए यहां तो आप अपने मुल्क में कोई मूनी लगाएगा ना आपको वह आप ओवर सीज भी होगे आपको एमेल आजाएगी कि यहां पे सिविल वार का खत्रा है अगर आप अफरीका में जा रहे हो आपको एमेल गवर्मेंट पूछती है आपसे कि भाई आप यहां आए हो ख चूज आपने करना है कि उड़ेंगें सकरिफरेंग तो इनवेटिबल pasture इंटीबल ये बात तो मार्किस औरथेंगा आपने लेनिया यह आपने चूज़ करना है युड गाईड़ से दूर तो रहना पड़े हम तो आपने भी लेना है बाद में लेना है जी सीख मुमालिका पी बंदा 4,000 रियाल पूरे साल का, जैसे साओधी में पिछले कुछ 2-3 सालों पहले लगा ना, हर घर पे 20,000 रियाल की एक्स्ट्रा वो आ गई, तो इस किसम की चीज़े वहां आड होती रहती है, फिर आपको इवेंचुली महंगा पड़ता है वहां रहां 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 ना, पॉइजन कौन सा चाहिए, जाना कैसे वह बात की चीज़ है, पहले आप यह चूज करें, तो यह मैंने एक छोटी सी खुदी मेरे जहन में एक चीज़ आई थी, मैंने सोच आप लोगे साँ शेयर करूँ क्योंके बहुत सारे बच्चे हैं, उनको कोई गाइड करने वाला बचारे खुदी उटके चले जाते हैं, पिर उनको लोग बेवकूफ भी बनाते हैं, एजन्ट लग जाते हैं, वो पैसा खाते हैं, पिर कोई वादे करते हैं, आजओ मैं नौकरी लगा दूँगा, या कोई कहते हैं अच्छा या नहीं हो तो हालात खराब हैं, खुद वहा आपका पेन नहीं परदाश्त होता, जवानी में आप गिर जाओ, चोट वोड लग जाए, कोई मसला नहीं, आपकी बॉड़ी फॉरन रिकावर करती है, पचास में गिरोगे ना तो गुठना लेके ही पिर कबर में जाते हैं, तो पेन जिन्दगी में जो भी लिने चाहें, दिल का पेन हो, जिसम का पेन हो, जितनी जल्दी ले सकते हो ले लो, बात वाले पेन ना वो आपके साथ पर्मेन नहीं कर पाते हैं, बौर्ड है न, इनसान है, फिर माइंट सेट भी जो आपको वीग हो जाता हैं, तो आप सब के लिए बहुत सारी दोय जहां जाएं, जहां आके लोगों को सिखाएं, ताके लोग भी जो है, अपने पैरों पे खड़े हों, ये एक चोड़ी सी कोशिश थी, I hope किसी को मैंने उफेंड ना किया हो, कमेंड में अपने अपने तजरुबाद जरूर लिखिएगा, वो लोग जो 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 लेकिन अपने अपने आपको, और पिर उन्होंने माशालला फिर एक एमपायर खड़ी की, अपनी जरूर शेयर कीजएगा, देखें, आपकी सोच है, कितरे लोग कहा कहा बैट के आपकी बातों से इंस्पायर हो सकते हैं, मुझे कहा कहा से कैसा फीड़ बैग आया, मैं सोच अपनी जरूर शेयर करें, ताके लोगों को भी encouragement मिले, अगर आपका opinion different है, मैं वो भी welcome करता हूँ, मैं चाहता हूँ best of the best version निकले, इस video के जरीए, इस communication के जरीए, ताके जो साथ हमारे बच्चे-बच्चियां बैठे हैं, जो पीछे line में लगे हो हैं, उनके लिए रानुम जो सके, ख्याल रखिएगा, जो जो, इस video के इन्होंने comparison किया है, GCC countries और Western countries का, कि क्या है, और वाक्य में ये fact है, अगर आप GCC countries में जाते हो, दुबई, अबुधाबी, या साओधिया में, या इधर कहीं भी, कुवेत, कतर, इन सब में कहीं भी जाते हो, तो वहां पर आप मतलब, आप लगे रहो, लग लगे रहो, आपको कभी भी वहां पर citizen नहीं माना जाएगा, आपको वहां पर बाहर कहीं कि तुम तो बाहर से आए हो, तुम तो यहां के local हो यह नहीं, एक दिन तुमने बाहर ही जाना है, तो एक time बाद आपको अपनी country में, आपकर India के तू India, या पाकिसान के हो, तो पाकिसान में आपको जाना ही पड़ेगा, और यह एक concept है कि हम कहते है, tax free है, tax free है, यह ऐसा कुछ नहीं है, tax free है, no doubt कि आपकी salary पर tax नहीं लगता, but उनके fine इतने ज़्यादा तकड़े हैं ना, कि आप से वो पैसा ले लेते हैं, उनका transportation महेंगा है, fine क्या system महेंगा है, तो आप से अगर आप गंदी, दुबई में अगर आप गंदी गाड़ी लेकर road पर चले जाते हो, तो आपके account से 200 धिरम कर जाते हैं, अगर आप road पर थुकते हो, या कुछ भी ऐसा काम करते हो, तो आप के ओपर fine लगता, तो बहुत ज़्यादा सक्त हैं, जिससे वो वहाँ पर tax लगा, tax से, कानून से जो penalty होती है, उससे वो अपना गुजारा करते हैं, या आप से वो tax के एवस में वो penalty ही लेते हैं, और अगर दूसर comparison किया जाएं, ये western countries हो गया, like America, Canada, Australia हो गया, या Europe को कोई कोई country हो गया, अगर आप वहाँ पर जाते हो, आप मेहनत करते हो, अब ही क्या होता हमारे mindset में क्या है, कि हम कोई छोटा काम नहीं कर सकते हैं, हमारी में जोता कि दूसरा क्या बोलेगा, उसको कर पता लगया कि मैं ये कर रहा हूँ, तो वो क्या सोचेगा, मेरे बारे में ये है, वो है, ये बारली country में जाकि आपका mindset चि करते हैं और कोई भी छोटा काम नहीं होता है सब काम काम होता है कोई box pack का कर रहा है कोई toilet साफ कर रहा है कोई कुछ कर रहा है कोई कुछ कर रहा है तो दुनिया काम कर रही है खाली वाटने से हैं कि अपना काम करो और वहां पर काम करते हैं और वहां का करेंगे नित्र ambient करो वने कि मांलब यहां पर पाकिसान फिरूम की बात ऑफ है कि की बंद कुछ काम ने होता तो चलो солo की एक रड़ी लगालो यह कर लो कर सीऊर करेंगिा किरत चोर्टण काम ओए आ और कुछ ready लगाना ये तब करना या toilet साफ करना ये करना वो करना ये सब थोड़ा सब लगता कि या लोग क्या बोलें कि ये है वो है तब ही जो यहां के जो youth आना वो majorly क्या है वो IT की तरफ जा रही है technology की तरफ जा रही है कि हम अपने आपके अंदर इतना ज्यादा वो लियाए इतना ज्यादा skill अपना मजबूत कर लें कि in future हमें उसकी ज्यादा जुरत पड़े और हमारी value बड़े उस skill से तो हम अपना skill करते हैं नहांस करते हैं बट वाली country में आपको skill के साथ साथ extra income अगर आपने करनी है तो यह सब काम भी करना होता है तो यह थी आपकी वीडियो informative वीडियो अगार आप नहीं देखना कि आप फिचर आपने कहां जाना है और क्या best है आपके लिए तो अगर आपको वीडियो चे लगे तो please like करना, share करना, comment करना, subscribe करना मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए, bye bye